kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।
मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के मद्देनजर 17 नवंबर को राज्य में मतदान किया जाएगा। 3 दिसंबर को चुनाव के परिणाम घोषित किए जाएंगे। इस बीच छिंदवाड़ा से सांसद नकुलनाथ ने कहा है कि भाजपा राम मंदिर का प्रचार ऐसे कर रही है जैसे वो उनका हेडक्वार्टर हो। उन्होंने कहा, टिकटों की घोषणा के लिए एआईसीसी एंड एमपीसीसी ने मुझे अधिकृत किया था। tikat को लेकर विरोध हो रहा है, लेकिन पाँच छह दिन में सब लोग वापस congress की सेना बनकर काम करने में लग जाएंगे। राज्य में जनता बदलाव चाहती है। छिंदवाड़ा की सातों सीट पर congress जीत दर्ज करेगी। छिंदवाड़ा से सांसद नकुलनाथ ने भाजपा पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि भाजपा राम मंदिर का प्रचार ऐसे कर रही है जैसे वो भाजपा का हेडक्वार्टर है। उन्होंने कहा कि छिंदवाड़ा की सातों सीट पर congress जीत दर्ज करेगी। जनता राज्य में बदलाव चाहती है। उन्होंने छिंदवाड़ा को लेकर कहा कि ये मेरा संसदीय क्षेत्र है, मुझे पार्टी ने, आईसीसी ने, एमसीसी ने अधिकार दिया था उम्मीदवारों के नामों की घोषणा करने की, तो मैंने नामों की घोषणा की। बाबा बागेश्वर को लेकर उन्होंने कहा कि देखिए, हम गर्व से कहते हैं हम हिंदू हैं, हम कभी राजनीति को धार्मिक मंच पर नहीं आने देते और धर्म को राजनीति मंच पर नहीं लाते। ये काम भाजपा का है। भाजपा तो ऐसे प्रचार कर रही है जैसे राम मंदिर भाजपा का हेडक्वार्टर है। tikat बंटवारे को लेकर हो रहे विरोध पर उन्होंने कहा कि हर सीट पर पांच से छह दावेदार होते हैं, सभी को खुश रहना संभव नहीं होता, तो वहीं किसी एक को ही tikat मिलता है। मेरा मानना है कि कुछ दिन विरोध चलेगा, लेकिन ये सब congress की सेना है। कार्यकर्ता तीन से चार दिन में congress का काम करना शुरू कर देंगे। बता दें कि छिंदवाड़ा congress का गढ़ है, ये kamalnath का क्षेत्र है। बीते दिनों यहां बाबा बागेश्वर का दरबार लगा था। इस दरबार में kamalnath और nakulnath दोनों ही शामिल हुए थे। तो वहीं मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव की बात करें तो एक एक्सक्लूसिव रिपोर्ट में बताया गया कि बीते दिनों ओपिनियन पोल कराया गया था, जिसके मुताबिक राज्य में भाजपा और congress के बीच कांटे की टक्कर है। बता दें कि आज congress ने अपने राजस्थान विधानसभा चुनाव के मद्देनजर उम्मीदवारों के नामों की तीसरी लिस्ट को जारी कर दिया है। इस लिस्ट में उन्नीस उम्मीदवारों को शामिल किया गया है।
kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।